गुड इवनिंग हमारे Class-11 12th के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो आपकी Syntax की टॉपिक चल रही है, आज हम लोग इसमें देखेंगे कंजक्शन। आज हम लोग कंजक्शन शुरू करेंगे। कंजक्शन के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन आज हम लोग देखेंगे। इसके बाद अगली क्लास से आपका रूल्स ऑफ कंजक्शन चलेंगे। तो प्यारे बच्चे, ये आपकी ग्रामर की क्लास नंबर 58 है। इसके पहले आपकी 57 क्लास ग्रामर की हो चुकी है, जिसमें हमने अभी तक आपका नरेशन करा चुके हैं, सिंथेसिस करा चुके हैं, transformation करा चुके हैं और आपकी Syntax की 22 क्लास हो चुकी है। ये आपकी 23वीं क्लास है। तो यदि इसमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यदि आप क्लास ट्वेल्थ में होंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी, UP board class twelfth English grammar new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी। उसमें सारी क्लासेस शेड्यूल वाइज लगी हुई होंगी, तो जहां से भी आपका छोटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आप Class-11 में होंगे तो भी आपकी ग्रामर की 11th की प्लेलिस्ट बनी है। आप 11th के ग्रामर की प्लेलिस्ट में जाकर के जहां से भी आपका छोटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग आज की टॉपिक से कनेक्ट होते हैं कंजक्शन से। और कंजक्शन पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-11 12th के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चे, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी से हम लोग कंजक्शन शुरू करते हैं। ये आपकी कंजक्शन की पहली क्लास है और इसके बाद जो है रूल्स ऑफ कंजक्शन की दो क्लास चलेगी और उसके बाद आपका Syntax कंप्लीट हो जाएगा। तो प्यारे बच्चे जल्दी से आज हम लोग कंजक्शन के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने डेफिनेशन लिखी हुई है, कंजक्शन की डेफिनेशन लिखी हुई है, इसकी परिभाषा क्या होती है। देखिए हमने लिखे हुए हैं, कंजक्शन वह शब्द है जो दो शब्दों, दो वाक्यों या दो उपवाक्यों को जोड़ता है। इसे कनेक्टिव भी कहते हैं। कंजक्शन को क्या बोलते हैं? कनेक्टिव, जोड़ने वाला है तो वैसे भी किसे कनेक्टिव बोलेंगे। अब उसी की इंग्लिश में, इंग्लिश में हमने डेफिनेशन लिखे हुए हैं, conjunction is a word used to join two words, clauses और सेंटेंसेस। या किसको जोड़ता है? दो वाक्यों को जोड़ सकता है, उपवाक्यों को जोड़ सकता है, या फिर दो शब्दों को भी क्या करता है, यह जोड़ता है। तो मीन्स मिलाकर के कंजक्शन क्या होता है? जोड़ने वाला काम होता है। जैसे अगुआ नहीं होता है, ब्याह शादी में अगुआ नहीं होता है। अगुआ क्या होता है? दो परिवार को जोड़ता है, एक ही लड़का वाले परिवार को, एक ही लड़की वाले परिवार को, दोनों जोड़ने का काम कौन करता है? अगुआ करता है। तो समझो कंजक्शन क्या है? अगुआ है। और जो है दो ठो वाक्य का जोड़ सकता है, उपवाक्य को जोड़ सकता है, या फिर दो ठो शब्दों को क्या करता है? जोड़ता है। तो भैया एक हो गया कंजक्शन हो गया। अब जैसे हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, इस एग्जाम्पल को एकदम ध्यान से समझिए। Hari and Gopal came here, Hari और गोपाल यहाँ पर आए। तो हरि और गोपाल, हरि क्या है? एक शब्द है, गोपाल भी आपका क्या है? शब्द है। तो हरि और गोपाल को कौन जोड़ा हुआ है? एंड जोड़ा हुआ है। तो एंड भैया क्या हो जाएगा? कंजक्शन हो जाएगा। तो दनादन एंड क्या हो गया? कंजक्शन हो गया। यहाँ दो शब्द को जोड़ा हुआ है। और दूसरा यहाँ पर देखो, सुरेश सैंग अ सॉन्ग, सुरेश ने गीत गाया, एंड लीला डांस्ड, और लीला क्या की? डांस की, नाची। तो भैया सुरेश गाना गाया, लीला नाची हुई है। तो सुरेश गाना गाया एक वाक्य हो गया, दूसरा लीला डांस, लीला जो नृत्य की, ये दूसरा वाक्य। दोनों को कौन जोड़ा हुआ है? एंड ने जोड़ा हुआ है ना। तो एंड भैया क्या हो जाएगा? कंजक्शन हो जाएगा।
अगला देखिए तीसरा एग्जांपल देखिए, do or die मतलब करो या मरो। तो भैया डू एक शब्द हो गया, डाई एक शब्द हो गया, दोनों को कौन जोड़ा हुआ है, आर जोड़ा हुआ है, तो आर क्या हो जाएगा, कंजक्शन हो गया। तो ये भैया कंजक्शन की परिभाषा हो गई, जो दो शब्दों को, दो उपवाक्यों को, दो वाक्यों को जोड़े वही आपका होता है कंजक्शन होता है। आगे हम लोग देखते हैं kinds of conjunction means conjunction कितने प्रकार के होते हैं। देखिए यहाँ पर लिखे हुए kinds of conjunction means conjunction के प्रकार। तो भैया कंजक्शन दो प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार हो गया coordinating conjunction means coordinate conjunction हो गया, और दूसरा प्रकार हो गया subordinating conjunction means subordinate conjunction. Coordinate conjunction और सबऑर्डिनेट कंजक्शन आपके दो प्रकार के क्या हो गए, कंजक्शन हो गए। अब हम लोग चलते हैं कोऑर्डिनेट कंजक्शन क्या होता है और देखते हैं सबऑर्डिनेट कंजक्शन क्या है। तो, तो भैया पहले पर हम लोग चलते हैं कोऑर्डिनेट कंजक्शन पे चलते हैं। यहाँ पर देखिए हमने लिखी हुई कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन। तो भैया यहाँ पर देखिए आपका कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन क्या है। अब देखिए यहाँ पर हमने डेफिनेशन लिखी हुई है, एक कंजक्शन समान पद वाले अर्थात दो स्वतंत्र क्लासेस को जोड़ते हैं। दो स्वतंत्र क्लासेस का मीन्स हो जाएगा इंडिपेंडेंट क्लास को, या दो स्वतंत्र उपवाक्यों को जोड़ते हैं मीन्स दो इंडिपेंडेंट क्लास को क्या करते हैं, जोड़ते हैं। और इंडिपेंडेंट क्लास क्या होता है, डिपेंडेंट क्लास क्या होता है, प्यारे बच्चों जब हम सिंथेसिस पढ़ा रहे थे तो वहां पर हमने एक एक करके सभी के बारे में विस्तार से चर्चा किया हुआ था, उम्मीद करते हैं आपको याद होगा। और सिंथेसिस, सिंथेसिस वाले टर्म में प्यारे बच्चे हमने यहाँ पर आपको कोऑर्डिनेट और सबऑर्डिनेट कंजक्शन के बारे में भी आपको बताए हुए थे। तो प्यारे बच्चे ये आपका हो गया कोऑर्डिनेट कंजक्शन हो गया, जो दो, दो स्वतंत्र उपवाक्यों को जोड़े आपका वो क्या होता है, कोऑर्डिनेट कंजक्शन होता है। अब ये चार प्रकार के होते हैं कोऑर्डिनेट कंजक्शन भी आपके कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। अब चारों प्रकार कौन-कौन से होते हैं जल्दी से देखिए। पहला है क्यूमुलेटिव कंजक्शन मींस जोड़ बताने वाले कंजक्शन, दूसरा हो गया अल्टरनेटिव कंजक्शन मींस वैकल्पिक मींस विकल्प दिखाने वाले कंजक्शन, तीसरा हो गया एडवर्सेटिव कंजक्शन मींस विरोध बताने वाले कंजक्शन, चौथा हो गया इलेटेटिव कंजक्शन, इलेटेटिव कंजक्शन मींस हो गया परिणाम बताने वाले कंजक्शन। ये प्यारे बच्चे आपका चार प्रकार के कोऑर्डिनेट कंजक्शन हो गए। उम्मीद करते हैं चारों प्रकार के कोऑर्डिनेट कंजक्शन के बारे में आप जानते होंगे और अच्छी तरह से समझते होंगे। अब हम लोग चलते हैं एक एक करके बारे में, इसके बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे, देखेंगे कि आपका क्यूमुलेटिव कंजक्शन क्या है, अल्टरनेटिव कंजक्शन क्या है, एडवर्सेटिव कंजक्शन क्या है, या फिर इलेटेटिव कंजक्शन है क्या। तो प्यारे बच्चों हम लोग पहले पाते हैं क्यूमुलेटिव कंजक्शन पे आते हैं। यहाँ पर देखिए हमने लिखे हुए हैं क्यूमुलेटिव कंजक्शन मींस जोड़ बताने वाले कंजक्शन। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर डेफिनेशन क्या लिखे हुए हैं, ए एक कथन को दूसरे कथन से जोड़ने का काम करते हैं। मींस क्यूमुलेटिव जो कंजक्शन होते हैं एक कथन को, एक स्टेटमेंट को दूसरे स्टेटमेंट से क्या करते हैं, जोड़ते हैं। तो प्यारे बच्चे वो क्या होते हैं आपके क्यूमुलेटिव कंजक्शन होते हैं। और क्यूमुलेटिव कंजक्शन में आपके कौन कौन से आएंगे, एंड हो गया, एज वेल एज हो गया, बोथ एंड हो गया, नॉट ओनली बट आल्सो हो गया, ये सभी आपके क्या होते हैं, क्यूमुलेटिव कंजक्शन होते हैं। सभी कंजक्शन को आप याद रखेंगे।
Not, as well as, both and, not only but also, ये सभी कंजक्शन आप याद रखोगे। अब उसके बाद एग्जांपल देखिए, हमने एग्जांपल लिखे हुए हैं। पहला example, he took my pen yesterday, उसने मेरी पेन को कल लिया हुआ था, एंड रिटर्न इट टुडे, और इसे आज क्या कर दिया, वापस कर दिया। तो भैया एक वाक्य हो गया, he took my pen yesterday हो गया, और दूसरा हो गया रिटर्न इट टुडे, एक ही हो गया। दोनों को जोड़ा कौन है, एंड जोड़ा हुआ है, तो एंड जोड़ने का काम किया दो वाक्यों को, तो क्या हो जाएगा, एक क्यूमुलेटिव कंजक्शन हो जाएगा। अगला है Mohan bought not only a book, Mohan ने एक बुक ही नहीं खरीदा, बट आल्सो अ पेन, लेकिन उसने एक पेन भी खरीदा। तो प्यारे बच्चे नॉट ओनली बट आल्सो, आपका नॉट ओनली बट आल्सो है ना, तो नॉट ओनली बट आल्सो आपको क्या हो जाएगा, क्यूमुलेटिव कंजक्शन हो जाएगा। हमने बट पे भले टिक किए हुए हैं, लेकिन उसके साथ साथ नॉट ओनली भी है, तो नॉट ओनली बट आल्सो आपका क्या हो जाएगा, एक क्यूमुलेटिव कंजक्शन हो गया। क्यूमुलेटिव कंजक्शन क्या हो गया, नॉट ओनली बट आल्सो क्यों हो गया, क्योंकि इसने जोड़ा हुआ है। जोड़ने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, क्यूमुलेटिव कंजक्शन का प्रयोग करते हैं। तो प्यारे बच्चे सेकंड वाले एग्जाम्पल में नॉट ओनली बट आल्सो आपका क्या हो गया था, क्यूमुलेटिव कंजक्शन हो गया था। तो ये हो गया, ये हो गया क्यूमुलेटिव कंजक्शन के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन हो गई। अब हम लोग अगले पे बढ़ते हैं, अगले देखते हैं, देखते हैं अगला आपका कौन सा कंजक्शन है। और अगले पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार होंगे, चैनल पे सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, क्लास इलेवन ट्वेल्थ के हर एक बच्चे तक वीडियो को पहुंचाएंगे। चलते हैं दूसरे कंजक्शन की तरफ, हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमने लिखे हुए अल्टरनेटिव कंजक्शन। अल्टरनेटिव कंजक्शन होता है वैकल्पिक, वैकल्पिक मीन्स विकल्प दिखाने वाले कंजक्शन। तो आपके कुछ कंजक्शन ऐसे होते हैं जो विकल्प दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए हमने लिखे हुए इस प्रकार के कंजक्शन दो विकल्पों के बीच चॉइस व्यक्त करता है, मीन्स आपका पसंद व्यक्त, विकल्प दिखाता है, चॉइस मीन्स विकल्प दिखाता है। तो भैया ई अल्टरनेटिव कंजक्शन क्या काम करते हैं, विकल्प दिखाने का कार्य करते हैं कि भैया ई चाहिए या ऊ चाहिए, करिए करिए मेहरारू चाहिए या गोरकी मेहरारू चाहिए, ये दोनों के बीच में क्या दिखाएगा, विकल्प दिखाएगा। तो भैया चलो चलते हैं, अगर पढ़ोगे तो गोरकी मेहरारू मिलेगा और नहीं पढ़ोगे तो करिए मेहरारू मिलेगा। अब समझ जाना कि आपको करने क्या है, तो भैया इस समझ जाना। और जो है लड़कियों के लड़कियों के लिए क्या हो जाएगा, लड़कियों के लिए जो लड़की पढ़ेगी उसका जो है गोरका पति मिलेगा, और जो लड़की नहीं पढ़ेगी तो समझ लेना करियुआ पति मिलने वाला है, बेरोजगार पति मिलने वाला है। तो इसलिए अपना ढंग से पढ़ाई करना, लापरवाही ना करना। तो प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चियों जो है आगे देखते हैं अल्टरनेटिव कंजक्शन क्या हो गया, वैकल्पिक कंजक्शन हो गया। अब इसमें आते कौन है आपके, आइदर आर हो गया, नाइदर नार हो गया, आर हो गया, अदरवाइज हो गया, ये सभी आपके कंजक्शन किस में आते हैं, अल्टरनेटिव कंजक्शन में होते हैं। Either or, neither nor, or, otherwise, ये सभी आपके हो गए किसमें, अल्टरनेटिव कंजक्शन में। जैसे हमने लिखे हुए हैं do or die, हमने जो शुरुआत में एग्जांपल यूज किए हुए थे do or die, तो do or die में आपका क्या दिखाया हुआ, ऑप्शन दिख रहा है ना कि करो या मरो, तो भैया ऑप्शन दिख रहा है ना, तो ऑप्शन दिख रहा है तो आपका और क्या हो जाएगा, ये आपका अल्टरनेटिव कंजक्शन हो गया। जैसे नाइदर राम नार श्याम केम here, न तो राम ही आया, न तो राम ही आया, न तो श्याम आया, दोनों में कौन नहीं आए हुए हैं। तो भैया नाइदर नार के, नहीं, नाइदर नार ने क्या दिखाया हुआ है, यहाँ पर जो है विकल्प दिखाया हुआ है ना, तो विकल्प दिखाया हुआ है, तो इसलिए आपके क्या हो जाएंगे, ये अल्टरनेटिव कंजक्शन हो जाएंगे। तो ए प्यार बच्चे आपके अल्टरनेटिव कुछ कंजक्शन थे, either or, neither nor, or, otherwise, ये सभी आपके क्या थे, अल्टरनेटिव कंजक्शन थे। आगे हम लोग बढ़ेंगे एडवर्सेटिव कंजक्शन की तरफ। आपके एडवर्सेटिव कंजक्शन होते क्या हैं।
यहाँ पर देखिए लिखी हुए एडवर्सेटिव कंजक्शन, और थोड़ा तेज प्यारे बच्चों इसलिए बता रहे हैं क्योंकि एक बार इसे सिंथेसिस वाले टर्म में हम बता चुके हुए हैं, यहाँ पर केवल आपका रिवीजन कर रहे हैं। तो प्यारे बच्चों देखिए एडवर्सेटिव कंजक्शन लिखे हुए हैं, विरोध बताने वाले कंजक्शन। तो आपके कुछ कंजक्शन होते हैं जो विरोध दिखाते हैं, देखिए इसमें लिखे हुए हैं, इन कंजक्शन के द्वारा दो ऐसे कथन जोड़े जाते हैं जो एक दूसरे के विपरीत होते हैं। अगर एक दूसरे के विपरीत जो है तो आपका ऐसे कथन को जोड़ा जाता है एडवर्सेटिव कंजक्शन के माध्यम से। तो भैया विपरीत वाक्यों को इससे जोड़ेंगे, बस इतना समझना। इसमें कौन कौन से कंजक्शन आएंगे, जैसे बट हो गया, बट हो गया, हाउएवर हो गया, स्टील हो गया, एट हो गया, नेवरथलेस हो गया, वेयर एज हो गया, वाइल हो गया, ये सभी आपके किस में आते हैं, एडवर्सेटिव कंजक्शन में आते हैं। जैसे एग्जांपल लिखे हुए, एग्जांपल को ध्यान से देखिए। ही वर्कड हार्ड, उसने कठिन परिश्रम किया, एट फिर भी ही फेल्ड, वह असफल हो गया। लेकिन कठिन कठिन परिश्रम के बावजूद फिर भी वह क्या हो गया, असफल हो गया। एट ने क्या दिखाया, विपरीत दिखाया, एडवर्सिटिव दिखाया ना, विपरीत दिखाया, विपरीत क्वालिटीज को बताया ना, तो विपरीत गुण दिखाया, विपरीत की बात किया, तो आपका क्या हो जाएगा, एडवर्सेटिव कंजक्शन। और जैसे दूसरे वाक्य में he is a poor but he is happy, वह गरीब है लेकिन फिर भी, लेकिन वह क्या है, हैप्पी मीन्स प्रसन्न है। तो भैया गरीब लोग जो है माना जाता है कि प्रसन्न नहीं होंगे ना, गरीबी में है तो, लेकिन फिर भी वह क्या है, हैप्पी है। तो दोनों के बीच में कंट्रास्ट दिखा दिया, एडवर्सेटिव गुड दिखा दिया ना, तो यही तो आपका हो गया एडवर्सेटिव हो गया। एडवर्सेटिव क्या करता है, दो वाक्यों के बीच में, दो शब्दों के बीच में कंट्रास्ट दिखाता है, मीन्स विरोध दिखाता है। ये प्यारे बच्चे आपका क्या हो जाता है, एडवर्सेटिव कंजक्शन हो जाते हैं। अब हम लोग अगले कंजक्शन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका अगला इलेटेटिव कंजक्शन है क्या। यहाँ पर देखिए लिखी हुई है illative conjunction. Illative conjunction means होता है परिणाम बताने वाले कंजक्शन। कुछ कंजक्शन ऐसे होते हैं जो आपके क्या दिखाते हैं, परिणाम दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखे हुए हैं इस प्रकार के कंजक्शन एक वाक्य को इस यह देखिए क्या लिखे हुए हैं, हमें जो है पढ़ते पढ़ते पता नहीं कहाँ पढ़ देते हैं। इस प्रकार के कंजक्शन एक वाक्य को उस वाक्य से जोड़ते हैं जो परिणाम दिखाता है। मतलब एक ही वाक्य को दूसरे वाक्य को ऐसा दूसरे वाक्य से जोड़ेंगे जो परिणाम दिखा रहा होगा, रिजल्ट दिखा रहा होगा। और इसमें कौन कौन से कंजक्शन आते हैं, मुख्य कंजक्शन कौन कौन से हैं, देयरफॉर हो गया, फार हो गया, सो हो गया, हेंस हो गया, ये आपके केस में आते हैं, इलेटेटिव कंजक्शन में आते हैं। आप प्यारे बच्चे यहाँ पर देखिए हमने लिखे हुए एग्जांपल लिखे हुए हैं। ही वाज लेट, वह देर हो गया था, देयरफॉर इसलिए, ही वाज पनिश्ड, उसे क्या किया गया, दंडित किया गया। तो प्यारे बच्चे जो है वह लेट हो गया था इसलिए दंडित किया गया था ना, तो यहाँ पर लेट होने का परिणाम क्या हुआ, वह दंडित किया गया, तो परिणाम दिखाया ना, लेट होने का परिणाम उसे दंडित किया गया, तो परिणाम दिखाया ना, परिणाम दिखाया तो आपका इलेटेटिव कंजक्शन हो जाएगा। और इलेटेटिव जो है परिणाम दिखाने के लिए पैदा ही हुआ है, तो पैदा हुआ है उसी के लिए, तो भैया परिणाम दिखाएगा ही। तो अब दूसरा वाक्य देखना, ही इज टायर्ड, वह थक, शी इज टायर्ड, वह थक चुकी है, so she could take rest, इसलिए वह क्या कर रही है, उसे आराम करना चाहिए। वह थक चुकी थी थक चुकी है इसलिए उसे आराम करना चाहिए। भैया थक चुकी है तो काहे से काहे को बेचारी की इतना काम करवा रहे हो? तो भैया ये बात कब होती जाता, जब लड़की लोग जो है खास करके ध्यान से सुने, अगर लड़की लोग नौकरी नहीं करेंगी, पढ़ाई लिखाई नहीं करेंगी, तो जब ब्याह के बाद किसी घर में जाएंगी तो भैया काम खूब करना पड़ेगा। तो वही बात है, तो काम करना पड़ेगा लेकिन आराम करने के लिए मौका नहीं मिलेगा। तो इसलिए पढ़ लेना, पढ़ लेना, बार बार कर ले, पढ़ लेना, ढंग से पढ़ना, आगे फ्यूचर बन जाएगा। नहीं तो बेचारी जो है, बेचारी जितनी देख रही है क्लास को ना, बेचारी ही रह जाओगी। तो इसलिए अच्छे से पढ़ना प्यारे बच्चियों। प्यारे बच्चे ये आपका हो गया, क्या हो गया यहाँ पर, सो शी is tired, वह थक चुकी है, इसलिए इसका परिणाम उसका क्या होगा कि she should take rest, उसे आराम करना चाहिए। तो भैया ये बात हो गई। आगे देखते हैं, ये प्यारे बच्चे आपका इलेटेटिव कंजक्शन हो गया। उम्मीद करते हैं अब इलेटेटिव कंजक्शन आप समझ गए होंगे, परिणाम दिखाने वाले कंजक्शन जो हमने आपको बताए, कौन कौन से बताए, देयरफॉर, फार, सो, हेंस, ये सब आपके परिणाम दिखाने वाले कंजक्शन। अब उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे कि होता क्या है। अब आगे चलते हैं, कोऑर्डिनेट कंजक्शन याद करने की ट्रिक पे चलते हैं प्यारे बच्चे। इस ट्रिक के माध्यम से आप सारी कोऑर्डिनेट कंजक्शन, मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, सभी कोऑर्डिनेट कंजक्शन को एकदम कंठस्थ कर सकते हैं। तो भैया एक वर्ड है fan boys, fan boys, fan boys, fan boys आपके सभी कोऑर्डिनेट कंजक्शन, मुख्य कोऑर्डिनेट कंजक्शन को कवर कर लेता है। अब फैन बॉयज में देखिए, समझिए, एफ आर क्या हो जाएगा, फार, फार कौन सा है, इलेटेटिव कंजक्शन है। ए फॉर एंड, एंड कौन सा है, क्यूमुलेटिव कंजक्शन है। एन फॉर नार, नार क्या है, अल्टरनेटिव कंजक्शन है। बी फॉर बट, बट क्या है, एडवर्सेटिव कंजक्शन है। O for or, or means alternative conjunction है। वाई फॉर एट, एट आपका एडवर्सेटिव कंजक्शन है। So S for so, so so आपका एलिटेटिव कंजक्शन है। तो आपने देखा जो कोऑर्डिनेट कंजक्शन थे, सारे कोऑर्डिनेट कंजक्शन, मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, सभी इस फैन बॉयज के अंदर क्या हो गए, कवर हो गए। तो फैन बॉयज को आप याद रखना, आपका कोऑर्डिनेट कंजक्शन तैयार रहेगा। तो सिंपल से प्यारे बच्चे, बहुत बेहतरीन ट्रिक हो, ट्रिक होती है किसका, कोऑर्डिनेट कंजक्शन को याद करने की सबसे बेहतर ट्रिक होती है। अब उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे कोऑर्डिनेट कंजक्शन आपके होते क्या हैं और जो है कौन कौन मुख्य कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, इसकी याद करने की ट्रिक भी बता दिए हुए हैं। फैन बॉयज मतलब लड़का लोग शरारती तो वैसे होते हैं, मजाकिया लड़की तो वैसे होते हैं, ठीक है, लड़का कैसे मजाकिया होते हैं, जो है केवल लड़कियों के पीछे जो है कमेंट करने में ही व्यस्त रहते हैं, इनकी पढ़ाई इसीलिए नहीं होती है, इसीलिए इन्हें फैन बॉयज हमने नाम दिया हुआ है। तो बात समझ जाना कि फैन बॉयज कोऑर्डिनेट कंजक्शन वाले हैं। तो भाई ये हो गया जो है कोऑर्डिनेट कंजक्शन हो गया। अब हम लोग चर्चा करेंगे सबऑर्डिनेट कंजक्शन के बारे में, चर्चा करेंगे कि आपका सबऑर्डिनेट कंजक्शन क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, उसमें क्या क्या चीज आएगी। और, और एक बात और ध्यान देना, कोऑर्डिनेट कंजक्शन से कौन से प्रकार का सेंटेंस बनता है, कंपाउंड सेंटेंस बनता है। कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट कंजक्शन से कौन सा सेंटेंस बनेगा, कंपाउंड सेंटेंस बनता है। और सबऑर्डिनेट कंजक्शन से कौन सा सेंटेंस बनता है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनता है। ऐसे हमने सिंथेसिस वाले टर्म में आपको बताए हुए थे, उम्मीद करते हैं आपको याद होगा। ये प्यारे बच्चे आपका हो गया। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे हम लोग देखते हैं सबऑर्डिनेट कंजक्शन पे चलते हैं, देखते हैं आपका सबऑर्डिनेट कंजक्शन क्या होता है। और सबऑर्डिनेट कंजक्शन पे चलने से पहले जो भी बच्चा लोग चैनल पे पहली बार आया होगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक करेगा, और ये आपकी जिम्मेदारी है, क्लास ग्यारह बारह के हर लड़का लोग में वीडियो को पहुंचाओगे, ये आपकी जिम्मेदारी है। आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, सबऑर्डिनेट कंजक्शन की तरफ आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर देखिए लिखी हुई है सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन लिखी हुई है। सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन क्या होते हैं यहाँ पर ध्यान से देखना। अब यहाँ पर क्या लिखी हुई है, एक कंजक्शन किसी आश्रित उपवाक्य में सबऑर्डिनेट क्लास को मुख्य उपवाक्य प्रिंसिपल क्लास से जोड़ते हैं, इसमें मुख्य कंजक्शन निम्न है। प्यारे बच्चे ये आपके क्या होते हैं, सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेटिंग क्या, जो है सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन क्या होते हैं, किसी आश्रित उपवाक्य को किससे जोड़ेंगे, मुख्य उपवाक्य मींस प्रिंसिपल क्लास से जोड़ते हैं। प्यारे बच्चे हमने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था डिपेंडेंट क्लास इंडिपेंडेंट क्लास, तो आपका एक किसको जोड़ेंगे, ए, एक डिपेंडेंट क्लास को किसी अन्य जो है इंडिपेंडेंट क्लास से क्या करते हैं, जोड़ते हैं। एक स्वतंत्र उपवाक्य को किसी अन्य दूसरे परतंत्र उपवाक्य से क्या करते हैं, जोड़ते हैं। तो एक डिपेंडेंट क्लास होगा, बाकी अन्य इंडिपेंडेंट सॉरी एक इंडिपेंडेंट क्लास होगा, बाकी अन्य डिपेंडेंट क्लास होते हैं जिससे जिससे एक क्या करते हैं, जोड़ने का काम करते हैं। मीन्स एक आपका मुख्य उपवाक्य होगा, मुख्य उपवाक्य आपका प्रिंसिपल क्लास जिसे बोलते हैं, एक मुख्य उपवाक्य होगा, और एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य होते हैं मीन्स सबऑर्डिनेट क्लास होते हैं, जिन्हें यह क्या करते हैं, जोड़ते हैं। ये थोड़ा सा तेजी से इसलिए बता रहे हैं क्योंकि हम पहले बता चुके हुए हैं सिंथेसिस वाले टर्म में, इसलिए थोड़ा सा तेजी से चल रहे हैं। उम्मीद करते हैं आप समझ रहे होंगे कॉन्सेप्ट जो बता रहे हैं। तो प्यारे बच्चे क्या करेंगे, ये किसी जो है मुख्य उपवाक्य को किसी अन्य जो है एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य से क्या करते हैं, जोड़ने का काम करते हैं, और जो जोड़ने का काम करे वही आपका क्या होता है, सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं। अब इसमें बहुत सारे कंजक्शन होते हैं, यही आपको तैयार करने की जरूरत है। जैसे समय दिखाने के लिए बहुत सारे कंजक्शन होते हैं, कौन कौन से समय दिखाने के लिए होते हैं, टाइम दिखाने के लिए वेन ईवर हो गया, वेन हो गया, वाइल हो गया, टिल हो गया, अंटिल हो गया, बिफोर हो गया, आफ्टर हो गया, एज सुन एज हो गया, एज लॉन्ग एज हो गया, ये सभी आपके टाइम दिखाने वाले क्या होते हैं, सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं। उसके बाद कंडीशन मींस शर्त दिखाने वाले सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन कौन से होते हैं, इफ हो गया, अनलेस हो गया, इन केस हो गया, एज if हो गया, ये सभी आपके कंडीशन दिखाने वाले क्या होते हैं, आपके कंजक्शन होते हैं, सबऑर्डिनेट कंजक्शन होते हैं। उसके बाद आपका मैनर, मैनर मीन्स होता है ढंग, ढंग दिखाने वाले, जैसे एज हो गया, सो फार एज हो गया, एज फार एज हो गया, ये सभी कंजक्शन आपके क्या दिखाते हैं, मैनर मीन्स ढंग दिखाने वाले कंजक्शन होते हैं। उसके बाद आपका पर्पज मीन्स उद्देश्य दिखाने वाले कंजक्शन कौन से होते हैं, जैसे सो that हो गया, इन ऑर्डर that हो गया, लिस्ट हो गया, ये सभी आपके क्या दिखाते हैं, पर्पज मीन्स उद्देश्य दिखाने वाले सबऑर्डिनेट कंजक्शन होते हैं। तो ये आपका चौथा हो गया। पांचवा देखिए प्यारे बच्चे यहाँ पर लिखे हुए रिजल्ट, रिजल्ट मीन्स होता है परिणाम, परिणाम दिखाने वाले आपके कौन से कंजक्शन होते हैं, सो that होता है। So that means so dot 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 that जो लिखे हुए हैं इसका अर्थ है बीच में कुछ और आएगा, बीच में कुछ और आएगा उसका अर्थ होगा। और ऊपर वाले जो पर्पस दिखाने के लिए सो that लगाए हुए हैं उसमें बीच में कुछ नहीं आता है, इसमें आपका सो that के बीच में आपके कुछ जो है शब्द आते हैं। अगला है आपका कंट्रास्ट, कंट्रास्ट मीन्स होता है विरोध, विरोध दिखाने वाले कंजक्शन कौन से होते हैं, दाऊ हो गया, आल्दो हो गया, इवन if हो गया, ये सभी आपके विरोध दिखाने वाले क्या होते हैं, सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं। उसके बाद आपका अगला है कंपैरिजन, कंपैरिजन मीन्स होता है तुलना, तुलना दिखाने वाले सबऑर्डिनेट कंजक्शन कौन से होते हैं, देन हो गया, सो हो गया, एज एज हो गया, ये सभी आपके क्या होते हैं, कंपैरिजन दिखाने वाले सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं।
उसके बाद आप देखिए आपका रीजन, रीजन मींस आपका कारण दिखाने वाले कुछ आपके कंजक्शन होते हैं, जैसे हो गया बिकॉज हो गया, सिंस हो गया, एज हो गया, ये सभी आपके रीजन मींस कारण दिखाने वाले सबऑर्डिनेट कंजक्शन होते हैं। उसके बाद प्लेस मींस स्थान दिखाने वाले कुछ सबऑर्डिनेट कंजक्शन होते हैं, वेयर हो गया, वेयर इवर हो गया, ऐसे कुछ कंजक्शन होते हैं जो स्थान दिखाने वाले सबऑर्डिनेट कंजक्शन होते हैं। तो प्यारे बच्चे उम्मीद करते हैं ये सभी जो हमने नौ आपको बताए हुए हैं सबऑर्डिनेट कंजक्शन को आप तैयार रखना कि आपके कौन कौन से होते हैं, बस आपका क्लियर हो जाएगा। और सबऑर्डिनेट कंजक्शन से वाक्य कैसा बनेगा, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनता है। सबऑर्डिनेट कंजक्शन से कौन सा बनेगा, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनेगा। कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट कंजक्शन से कैसा वाक्य बनता है, जो है आपका कंपाउंड, कंपाउंड सेंटेंस बनता है, मींस कंपाउंड वाक्य बनता है। ये प्यारे बच्चे आपका सिंपल और कंपाउंड का क्या, सॉरी ये आपका कोऑर्डिनेट और सबऑर्डिनेट कंजक्शन का ये हो गया। अब इसके बेस पे कुछ उदाहरण देख लेते हैं, देखते हैं जो है आपका सबऑर्डिनेट कंजक्शन के आधार पे कुछ उदाहरण देखते हैं कैसे इसका प्रयोग किया जाता है। जल्दी से उदाहरण की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे हमने लिखे हुए हैं, पहला वाक्य लिखे हुए हैं। पहला वाक्य क्या है आपका, the child is crying means बच्चा रो रहा है, because he he is not well, क्योंकि वह अच्छा नहीं है। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर बिकॉज हो गया ना, बिकॉज आपका रीजन दिखाने वाला सबऑर्डिनेट कंजक्शन है, तो बिकॉज आपका कौन सा है, रीजन दिखाने वाला सबऑर्डिनेट कंजक्शन है। इस तरह से जो है आपका प्रयोग करके ए आपका the child is crying, ए आपका प्रिंसिपल क्लास हो गया, because he is not well आपका क्या हो जाएगा, ये सबऑर्डिनेट क्लास हो जाएगा। तो जोड़ा किसने है, बिकॉज ने जोड़ा हुआ है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, बिकॉज क्या हो जाएगा, सबऑर्डिनेट कंजक्शन हो जाएगा। वाक्य कैसा आपका बनेगा, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है ये आपका। अगला, he is so weak that he can not walk. तो प्यारे बच्चे परिणाम दिखाया, परिणाम मतलब जो है हमने अभी बताया था सो डॉट डॉट दैट बताए हुए थे। तो ही इज सो वीक, वह इतना कमजोर है, that he can not walk, कि वह चल नहीं सकता है। तो भैया कमजोर होने की वजह से चल नहीं सकता है, परिणाम दिखा रहा है ना कमजोर होने की वजह से क्या हो रहा है, तो ये आपका हो गया। सो दैट आपका क्या हो गया, सबऑर्डिनेट कंजक्शन हो गया। अगला, if you come I shall teach you, एक कंडीशन दिखाने वाला है, इफ आपका क्या हो गया, कंडीशन दिखाने वाला सबऑर्डिनेट कंजक्शन हो गया। इफ यू कम, यदि आप आते हो, आई शैल टीच यू, मैं आपको क्या करूंगा, पढ़ाऊंगा, पढ़ाऊंगा। भैया आप आओगे तभी तो हम पढ़ाऊंगा। ऐसा बताओ आपके घरवा तक आके पढ़ा सकते हैं, नहीं पढ़ा सकते ना। आप आओगे, चैनल पे विजिट करोगे, किताब खोलोगे, वीडियो देखोगे, तभी तो आपको समझ में आएगा, तभी पढ़ोगे। वही बात है, इफ यू कम, यदि आप आते हो, आई शैल टीच यू, मैं आपको क्या करूंगा, टीच करूंगा। तो भैया इफ क्या हो गया आपका, सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट कंजक्शन हो गया। अगला है, although I am tired yet I can help you, यद्यपि मैं थक चुका हूं लेकिन फिर भी मैं आपकी क्या कर सकता हूं, मदद कर सकता हूं। ऑल्दो आपका क्या हो गया, सबऑर्डिनेट कंजक्शन हो गया, सिंपल सा। ऑल्दो आपका क्या हो गया, सबऑर्डिनेट कंजक्शन हो गया। तो ये आपके सबऑर्डिनेट कंजक्शन के कुछ एग्जांपल थे। अब दो तीन एग्जांपल हम लोग देख लेते हैं कोऑर्डिनेट कंजक्शन के। दो तीन एग्जांपल किसके देखते हैं, कोऑर्डिनेट कंजक्शन के देखते हैं। यहां से देखिए आपका पांचवें से प्यारे बच्चे आपका कोऑर्डिनेट कंजक्शन के एग्जाम्पल लिखे हुए हैं। देखिए आपका यहाँ पर कोऑर्डिनेट कंजक्शन लिखे हुए भी हैं। तो अब ये तीन आपके जो है कोऑर्डिनेट कंजक्शन के आधार पर उदाहरण देख लो। जैसे it is neither useful nor ornamental, तो नाइदर नार का प्रयोग हुआ है, ये आपका क्या है, ये आपका कोऑर्डिनेट कंजक्शन है। उसके बाद छठे वाक्य में we both love and honour, तो एंड आपका क्या हो जाएगा, लव एंड ऑनर आपका क्या हो जाएगा, एंड आपका क्या हो जाएगा, कोऑर्डिनेट कंजक्शन हो जाएगा। अगला है it is not only foolish but also obstinate, तो भैया ये नॉट ओनली बट आल्सो आपका क्या हो जाएगा, ये आपका कोऑर्डिनेट कंजक्शन हो जाएगा। तो हमने इसमें आपके सबऑर्डिनेट कंजक्शन के कुछ वाक्य आपको दिखा दिए, कोऑर्डिनेट कंजक्शन के कुछ वाक्य दिखा दिए। तो इस तरह से आपका सबऑर्डिनेट कंजक्शन क्या होता है, कोऑर्डिनेट कंजक्शन क्या होता है, कंजक्शन क्या होता है। अब उम्मीद करते हैं सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो गए होंगे, कहीं कोई दुविधा या शंका नहीं होगा। तो अब हम लोग कल से आगे, कल वाली जो क्लास चलेगी, कल वाली क्लास में आपके देखेंगे rules of conjunction means conjunction के जो नियम होते हैं, कल वाली क्लास में आपका उसे बताएंगे, रूल्स ऑफ कंजक्शन बताएंगे। तो प्यारे बच्चे आज की क्लास यहीं कंप्लीट करते हैं, मिलते हैं कल वाली क्लास में। क्लास कंप्लीट करने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, और ये आपकी जिम्मेदारी है Class-11 12 के हर एक बच्चे तक वीडियो को पहुंचाओगे, और खास करके ग्रामीण क्षेत्र के उन बच्चों तक वीडियो को पहुंचाओगे जिन बच्चों की इसकी अत्यधिक आवश्यकता है, जो कोचिंग स्कूल नहीं जा पाते हैं, उन बच्चों तक अवश्य प्यारे बच्चों पहुंचाओगे। और यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं, जैसे नीचे SurajYadavJaunpur करके लिखा गया है, उसी तरह से यूट्यूब पे सर्च करेंगे मेरा ब्लॉगिंग, ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा, आप वहां से भी मुझसे जुड़ सकते हैं। तो प्यारे बच्चे मिलते हैं कल वाली क्लास में, मिलते हैं। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।